गुड मॉर्निंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? क्या चल रहा है आपकी लाइफ में? कैसी चल रही है तैयारी आपकी? एक और नया लेक्चर, एक और बढ़िया सा लेक्चर हम आपको प्रोवाइड करने आ गए हैं मेरे भाई। आप सभी लोग जम के शेयर करिए, जम के आप सभी लोग लाइक करिए और जम के सब्सक्राइब करिए, ठीक है। बढ़िया, फटाफट से एक बार सभी लोग, फटाफट से एक बार सभी लोग सवालों की तरफ चलिए। द पहला, द मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल आपके नजर के सामने ये है। अब बताओ भाई कैसे करोगे आप इसको? यार ये तो सवाल बड़ा आसान सा निकला, आप ये बात समझते हो, आप ये बात जानते भी हो, जितना ही मैंने आपको पढ़ा रखा है उसके हिसाब से, ठीक है। आइए, यहाँ पे एक सवाल है, यहाँ पे एक सवाल ऐसा है कि आप ये समझ गए होंगे सर ए प्लस बी का जब मैं होल स्क्वायर लिखता हूं और माइनस का मेरे पास फोर ए इंटू बी होता है, तो एक्चुअली इसका मतलब सीधा सीधा होता है सर जी ए माइनस बी, सीधा सीधा इसका मतलब यही होता है। समझ गए भैया? ए माइनस बी का whole square, actually sorry A minus B का होल स्क्वायर यही होता है। जब दोनों घटाओगे आप पता, पता चलेगा पच्चीस आया, पच्चीस का स्क्वायर होगा छह सौ पच्चीस। समझना था, अगर आप समझ गए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। आइए, गेहूं आपसे कह रहा है अठारह पर केजी के मूल्य वाले पांच केजी गेहूं को दो रुपए अन्य के साथ मिलाया जाता है, बीस रुपए पर केजी के मूल्य वाला मिश्रण प्राप्त होता है, ठीक है। तो भैया पांच केजी वाला गेहूं है, दो केजी के साथ मिलाया जाता है ये, ठीक है। अठारह इसका है, बीस इसका है, ठीक है। क्या बोला इसने? मिलाया जाता है और बीस वाला प्राप्त होता है। अच्छा यहाँ ये बीस है, बीस प्राप्त होता है, तो बताओ ये वाला गेहूं कितना था, ठीक है। तो पांच क्या कर लो, जोड़ लो, पच्चीस हो जाएगा, बस कहानी खत्म है। एलिगेशन है ये तो आप समझते हो, ये तो आपको समझ में आता ही है, ठीक है। आइए अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल ठीक है भैया, चलिए ये अगला सवाल ऐसा है कि a plus two b that is equal to twenty seven और आपसे बोला है कि इसकी वैल्यू आपको दी हुई है, नहीं ये मुझे लगता है यहाँ प्लस होगा, ऐसी हमारी पर्सनल थिंकिंग है, समझ गए। आपसे बोला टू ए बी की वैल्यू बताओ। तो मेरे दोस्तों आप ये बात समझना जरा ध्यान से कि आपके पास अगर इनका आप क्यूब करना चाहते हैं तो आपके पास मिलेगा ए का cube plus eight b cube और प्लस आपको मिलेगा थ्री तीन दोना छः ए बी, ठीक है भैया, और प्लस मिलेगा ए प्लस टू बी। तो आप समझते हो, आप चाहो तो इसकी जगह आप सीधा सीधा लिख दो सर जी ट्वेंटी सेवन, क्योंकि ये तो दिया ही हुआ है, ठीक है। और दैट इज इक्वल टू भैया आपके पास है चौवन का क्यूब, चौवन का सॉरी सत्ताईस का स्क्वायर, तो सत्ताईस का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है, सात सौ उनचास नौ, भूल गया क्या भाई है, सात सौ उनचास नौ हो गया, सात दूना चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस और चार बत्तीस के दो, सात सौ उनतीस होता है, मैं भूल गया था, ठीक है। और इस चीज की वैल्यू आपको दे दी गई है, वो कितनी है, वो है चौवन। गड़बड़ है यार, गड़बड़ है, गड़बड़ है, गड़बड़ ये है कि भैया इतनी वैल्यू कहाँ से आ सकती है, कुछ गड़बड़ है, इसको हम चेक करते हैं फिर बताते हैं आपको। एक सरकारी योजना में अगर बिजली का बिल नियत तारीख से पहले चुकाया जाता है तो बिल की राशि पांच परसेंट की छूट मिल जाती है। नित्य तारीख से पहले बिल का भुगतान करके एक आदमी को बीस की छूट मिली, उसके बिजली के बिल की राशि कितनी है? यही सवाल है, यही सवाल है। तो जरा देखिए और बताइए, एक सरकारी योजना में अगर बिजली का बिल नियत तारीख से पहले चुकाने पर तो पांच परसेंट की वैल्यू जो है वो आपके एक्चुअली बीस के बराबर है। बीस पंजे सौ, यहाँ बीस का गुणा और कर दो तो हो जाएगा ये चार सौ। कौन सी संख्या तीन से विभाज्य है? तो तीन से डिविजिबिलिटी का रूल आप जानते हो, आप चेक कर लो। सात दो नौ हो गया और ये तो नहीं कटेगा, तीन दो पांच पांच दस, दस हो गया तो दस तो नहीं कटता है। तीन नौ तीन ये कट गया, पांच चार नौ ये भी कट गया, सात दो नौ ये भी कट गया, भैया ये कट गया तीन से। भागो आगे, भागो फटाफट। चलो आगे आपसे बोला है कि वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज की एक राशि दो साल में दस हजार आठ सौ नब्बे और तीन साल में ये हो जाती है। अच्छा जी, तो एक्चुअली अगर ये साल का डिफरेंस सिर्फ एक साल है तो ये जो ब्याज की राशि है ना वो साधारण ब्याज पे चलती है। ठीक है, चेक कर लो कितना हो रहा है, नाइन, ठीक है, और नाइन और भैया सत्रह है, नौ आठ सत्रह के, ठीक है। अब आप समझते हो ये इसका सीधा दस परसेंट है, यानी रेट की वैल्यू कितनी है, दस परसेंट। इसका मतलब सीधा सीधा है कि सौ से कोई राशि गई होगी, वन टू वन गई होगी, that is equal to दो साल में इसके बराबर है। तो इक्कीस नवा, आप समझते हो इक्कीस नवा नौ नौ एक कम नौ, नौ दो अठारह के आठ, सीधे नौ बार ही जाएगा, सीधे नौ बार जाएगा। तो इतने की वैल्यू कितनी जाएगी, मतलब नब्बे बार जाएगा, तो ये नौ हजार हो जाएगा। समझ रहे हो? दो वृत्त है जिनकी आपके पास त्रिज्याएं दी हुई है, एक बारह है और एक आठ है, समझ गए? एक एक दूसरे है, एक दूसरे को बाहर रूप से स्पर्श करते हैं। बाहर का मतलब ऐसे कहता उभयनिष्ठ स्पर्शी का लंबाई बताओ, तो बाहर से स्पर्श करेंगे, उभयनिष्ठ स्पर्शी का लंबाई होता है टेंजेंट टी बराबर या कॉमन टेंजेंट, कॉमन टेंजेंट बराबर दो बारह गुणे आठ, यहां से चार को निकाल लो बाहर, रूट का छह बचेगा। कॉमन टेंजेंट की लंबाई एट रूट का सिक्स, एट रूट का सिक्स भाया, एट रूट का सिक्स करिए करिए। सवाल ऐसा है कि अभी और बिंदु एक प्रोजेक्ट को, ठीक है भैया, क्रम से चार और बारह घंटे में पूरा कर सकते हैं। अभी पांच एम पर प्रोजेक्ट प्रारंभ करता है और वे वैकल्पिक रूप से प्रत्येक एक ही घंटे के लिए कार्य करते हैं, तो प्रोजेक्ट कब पूरा हुआ? ठीक है, एक ही घंटे। चार बारह का मतलब क्या होता है? चार बारह का मतलब होता है एलसीएम हो जाएगा बारह के, तो चार तिया बारह और बारह एक कम बारह, यानी अभी की क्षमता तीन है और इसकी क्षमता एक है। समझ गए? मतलब ये दो दिन का काम है चार, तो चार तिया बारह यानी कि तीन लगा, कुल मिला के छह घंटा लगा। तो पांच बजे अगर शुरू हुआ तो छह घंटा और ऐड कर लो, यानी कि छह पांच ग्यारह, इसी पे हो जाएगा काम खत्म। किसी भिन्न के अंश में पचास परसेंट की वृद्धि की जाती है और उसके हर में अट्ठाईस परसेंट की कमी की जाती है, तो भिन्न का मान कितना हो जाता है? ये हो जाता है।
अब देखो सवाल का उत्तर गलत है, ठीक है ना, आप यहाँ से चेक कर लेना, मैं बताता हूँ आंसर क्या होगा। अगर भिन्न x बटा वाई हो तो अगर इसमें 50% की वृद्धि की जाएगी तो ये 150 हो जाएगा, और 28% की कमी की जाएगी तो ये 72 हो जाएगा। That is equal to बाबू पच्चीस बटा छत्तीस क्या है, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ और छत्तीस दूना बहत्तर, दो से काट दो, दो तिया छह, ठीक है, यानी आंसर आया होगा एक बटा तीन, और यही आपके सवाल का राइट आंसर है, आप जैसे भी लोगे। अगला करते हैं, क्योंकि यहाँ पे त्रिज्या हमें चाहिए। एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ये है, आप समझ लेना कि कोई भी गोला होगा उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा फोर पाई आर स्क्वायर. पहले आप चार से ही काट लो, तो चार चौके सोलह, चार तिया बारह, सॉरी चार तिया बारह, एक बचा, चार चौके सोलह और चार चौके सोलह, तीन सौ चौवालीस, बाईस बटा सात, यही बात है ना, चार चौके सोलह और नहीं नहीं ये कटबे नहीं करेगा, कटबे नहीं करेगा ना ये, तेरह छियासी, ये नहीं कटेगा चार से। आप कैसा करो, आप बाईस से काट लो सीधे, तो बाईस छक्का एक सौ बत्तीस और बाईस तिया छाछठ, ठीक है। तो आर स्क्वायर का मतलब जो हुआ वो एक्चुअली में नौ सात तिरसठ यानी नौ गुणा सात, और यहाँ का जो सात हो जाएगा ये भी इधर चला जाएगा, चार इधर चला जाएगा, तीन गुणा सात बटा दो, आर की जो वैल्यू है इक्कीस बटा दो, इक्कीस बटा दो का मतलब साढ़े दस, साढ़े दस भाया साढ़े दस, यही आएगा, यही आएगा, समझ लो। किसी वस्तु की अंकित मूल्य से अट्ठाईस रुपए कम में बेचने पर दुकानदार को बीस परसेंट का लाभ होता है। ध्यान से समझो, अट्ठाईस कम बेचा, इसी वजह से क्या हुआ, दुकानदार को बीस का लाभ हुआ। यदि वस्तु का क्रय मूल्य पांच सौ साठ है और इसे, ठीक है, अगर अंकित मूल्य पर ही बेच दिया जाता है, ठीक है, मेरी बात आई समझ में? तो भैया एक बात समझ लो ध्यान से कि अट्ठाईस कम में बेचा, ठीक है, और बीस परसेंट का लाभ हुआ। यानी अगर मैं एक काम करूं, अगर अंकित मूल्य का विक्रय मूल्य, एक सेकंड रुक जाओ, अगर डिस्काउंट दिया ही ना जाए, बीस पाँच एक सौ चालीस, यदि वस्तु का क्रय मूल्य 560 है, उसका अंकित मूल्य पर बेचा जाता है तो लाभ बताओ कितना होगा। अंकित मूल्य से 28 पर कम बेचा जा रहा है। आप ध्यान से समझो इस बात को, ये जो 28 है ये डिस्काउंट है एक्चुअली, समझ गए, और ये 20% है प्रॉफिट है। ये एक्चुअली ऐसे है कि एक बटा पाँच, पाँच की चीज को छह पे बेचा गया, सिंपल सी बात है। और अगर एमपी मैंने एम ले लिया तो एम माइनस ट्वेंटी एट, आप समझो जरा, एम माइनस अट्ठाईस that is equal to six x के, समझ गए, that is equal to six x. मैं इसको चेक करता हूँ, आप इसको देखते रहना थोड़ा सा। कभी कभी क्या होता है ना कि सवालों में, किसी किसी सवाल में उस तरह से सोच नहीं मिलता जिस तरह से हर सवाल में सोच रहा हूँ मैं, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है। आओ देखो अगले सवाल को, दो प्रत्याशियों के बीच हुए एक चुनाव में 80% ने अपना वोट डाला, 80% ने वोट डाला, सिर्फ 5% अवैध हो गए। अच्छा जी, अगर 80% ने वोट डाला और 5% अवैध हो गए तो सिंपल से आठ पंजे चालीस, यानी कि 4 वोट अवैध हो गए इसमें से, है ना, 4 वोट अवैध हो गए, तो बचे कितने भैया, कुल मिला के 76 वोट। अब कह रहा है कि एक प्रत्याशी को 10,545 वोट मिले, जो कुल वैध मतों का 75% था, यानी वैध मतों का 75%। तो 75% को आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो सर जी, 3/4। तो पूछा क्या है आपसे एक्चुअली, कह रहा है कि वोटरों की संख्या है, 100 यूनिट की वैल्यू पूछ रहा है आपसे, तो यहां से आप एक यूनिट की वैल्यू बहुत आराम से निकाल सकते हैं, 10 545, ठीक है, 3 से काट दो, 100 यूनिट की वैल्यू चाहिए, काट वाट के निकालते रहना। आप एक बार चेक करो कि आपके पास जो जीरो आएंगे वो सिर्फ 2 ही आएंगे, ठीक है, नहीं एक और जीरो आएगा, 3 जीरो आएगा, तो 2 जीरो वालों को काट दो, तो 3 जीरो वाला मेरे सवाल का राइट आंसर है। सिंपल सी बात है ये। अगला देखो, एक दुकानदार एक किताब को मुद्रित पर 10% छूट बेचने पर 12% लाभ कमाता है। क्रय मूल्य और मुद्रित मूल्य यानी सीपी और एमपी का आपसे रेशियो पूछ रहा है, तो 100 माइनस का डिस्काउंट यानी कि हो जाएगा 88, ठीक है, और ये हो जाएगा 90, सॉरी 90 कह रहा हूँ, 10%, ओहो गड़बड़ हो रहा है, 10% का छूट है मतलब ये 90 है, और 12% का प्रॉफिट मतलब 112, ठीक है। तो क्या ये नंबर 2 से कट जाएगा? बिल्कुल कट जाएगा। 45 156 आपके सवाल का राइट आंसर है, देख सकते हो आप।
एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल चौसठ है तो आपके आयतन क्या होंगे? अच्छा जी, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है पाई आर स्क्वायर होता है, पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया, सोलह चौके चौसठ होगा, आर की वैल्यू चार हो जाएगी। आयतन पूछा है, आयतन निकालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। पहले चार चौके सोलह चौके चौसठ कर दो, फिर आर क्यूब हो गया चार बटा तीन पाई और कर दो, ठीक है, तो ये जाएगा दो सौ छप्पन के पाई और तीन और है। सवाल एक्चुअली है आसान, लग थोड़ा सा कठिन रहा, बढ़िया है, बढ़िया। आपसे पूछा है कि कॉट इसकी वैल्यू क्या होगी। देखो कॉट इसका मतलब होता है सर आप टेन एक्चुअली पिचहत्तर की बात कर रहे हो, ठीक है, मेरी बात आई समझ में? एक्चुअली आप टेन पिचहत्तर की बात कर रहे हो। आप ये बात समझते हो सर टेन पिचहत्तर आप क्या लिख सकते हो, one upon two minus root का थ्री। आप एक काम कर दो, रेशनलाइजेशन कर दो, तो टू प्लस टू प्लस इसकी वैल्यू वन हो जाएगी और प्लस वाला हमारे सवाल का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। यहां देखो, यहां आपसे चतुर्थानुपाती पूछ लिया, तो चतुर्थानुपाती मतलब क्या होगा समझते हो आप? चतुर्थानुपाती क्या होता है? जब आपके पास तीन नंबर हो, इसी में चतुर्थानुपाती पूछेगा तो लास्ट के दो नंबरों का आप गुणा कर देना, छह बटे अड़तालीस, पहले नंबर से आप डिवाइड कर देना, इसमें गुणा दो कर दो, नाइन पॉइंट सिक्स आपके सवाल का राइट आंसर है और यही आप आंसर देंगे। ये हो गया आपका चतुर्थानुपाती। लाजवाब सवाल है, एकदम बढ़िया सवाल। मैंने बताया कि आप इसको कैसे करना है, आपको इसको ऐसे करना है कि x square plus one by x square, x का cube plus one by x का क्यूब माइनस का x plus one by x, ठीक है, समझ गए। अब इसी को तुम्हें सॉल्व करना है, तुम सॉल्व करके आंसर मुझे कमेंट कर देना, ठीक है, क्योंकि इजी है, कुछ दिक्कत नहीं इसमें। एक क्लास में उनतालीस छात्र हैं, उनका औसत भार इक्यावन है। यदि हम शिक्षक का वजन शामिल कर लें तो औसत वजन कितना हो जाता है? दो सौ ग्राम बढ़ जाता है, दो सौ ग्राम। यानी कि आप दो सौ ग्राम लिखो या पॉइंट टू के जी लिखो, बात तो वही है। तो ये बढ़ा क्यों? क्योंकि भैया ऐसा है कि वो जो अध्यापक है वो इक्यावन केजी तो लेके आया ही आया, साथ साथ अपने और उन उनतालीस छात्रों के वजन के औसत के बराबर दो केजी, मतलब हर हर आदमी का पॉइंट टू केजी फालतू लेके आया। तो चार चार इसका गुणा कर लो, चार दूना आठ, समझ रहे हो, चार दूना आठ।
तो आठ के जी और फालतू लेके आएगा, तो आठ इसमें ऐड कर दो। फिफ्टी नाइन के सवाल का राइट आंसर। ठीक है दोस्तों, आगे दिया है एक, कह रहा है पुस्तक के एक सेट को पैक करने के लिए गौतम एक निश्चित ऊंचाई की कार्टन लाया जो अड़तालीस इंच लंबे और सत्ताईस इंच चौड़े हो रहे होंगे, ठीक है ना। यदि ऐसे कार्टन का जो आयतन है वो इतना है तो कार्टन की ऊंचाई कितनी है? ऊंचाई पूछ रहा है भैया, कुछ नहीं है, ये अड़तालीस हो जाएगा और ये हो जाएगा थर्टी ट्वेंटी सेवन, और ऊंचाई आप ऐसे लिख लो, और ये घन फीट में दिया हुआ है एक्चुअली, और यहाँ बोला भी है कि एक फीट में बारह इंच, ये तो आप जानते भी हो, एक फुट में बारह इंच, ठीक है। तो आप ये मानोगे कि ये आपके पास जो फुट है, ठीक है ना, आप इसको घन में बनाना चाहते हो तो आप इसमें बारह गुणे बारह गुणे बारह का गुणा करोगे, यही बात है। और एच की आपको वैल्यू चाहिए, तो बारह देखो बारह चौके अड़तालीस, यहाँ तो चार हो गया, अब चार तीन बारह तीन हो गया, तीन नवा सत्ताईस आपके पास नौ हो गया, ठीक है। अब आप एक काम करो, तीन से काटोगे तो चार आ जाएगा आपके पास, फिर यहाँ से तीन से काटोगे तो आप समझो कि तीन सत इक्कीस और तीन पच्चीस पंद्रह नहीं पचहत्तर आएगा, गुणा चार कर दोगे आप, ठीक है। पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, पंद्रह दूना तीस, यानी एच की वैल्यू आ जाएगी आपके तीस इंच के बराबर, ठीक है, तीस इंच के बराबर। और यही आपके सवाल का राइट आंसर। ये ट्वेंटी सवाल आज का अंतिम सवाल है। एक सवाल मैंने आपको दिया है वो आप करोगे, लेकिन हिंट मैंने बकायदा उसमें दिया हुआ है। देखो सात सत्ते उनचास हो जाएगा, उनचास में से इकतालीस गया तो आ जाएगा आठ के, पांच पच्चीस पच्चीस हो गया, पच्चीस में से अगर आठ जाएगा तो भैया हो जाएगा सत्रह के, चार चौके सोलह, सोलह चार, चार चौके सोलह चौके चौसठ, चौसठ और चार कितना हो अड़सठ, बीच में डिवाइड, सत्रह चौके अड़सठ। सवाल थोड़ी है, ठीक है भाई, आई बात समझ में। भाई वीडियो को लाइक वाइक किया करो, शेयर वेयर किया करो, ठीक है, और साथ साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया करो। चलो आज इतना ही, thank you so much, bye, take care.